Hello students, welcome back to Hindi Mirror channel. सभी स्टूडेंट्स का हिंदी मिरर पर फिर से स्वागत है। अभी जो हम कंटेंट लेकर आए हैं उन स्टूडेंट्स के लिए लेकर आए हैं जिनके बैक एग्ज़ाम अभी स्टार्ट होने वाले हैं दस तारीख से। दस और बारह में जो है फर्स्ट, दस में आपका फर्स्ट पेपर है सभी सब्जेक्ट का, और आपका बारह में जो है सेकंड पेपर है सभी सब्जेक्ट का। तो अभी हमने आपके पॉलिटिकल के पेपर्स तो अपलोड कर दिए हैं, बैक पेपर के जो आपके इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं इको के भी किए हैं। आज इको का जो हम पेपर लेकर आए हैं B A first year economics का लेकर लेकर आए हैं। और पेपर का नाम आपको मालूम ही है, MICRO ECONOMICS. इसमें लॉन्ग क्वेश्चन और शॉर्ट क्वेश्चन हम लेकर आए हैं। अ ब खंड करके, ये आपके जो हैं अ खंड के हैं, ब खंड के भी बताऊंगी आपको। और आपको मालूम ही है जो लॉन्ग क्वेश्चन का जो पैटर्न है पूछने का, वह फिफ्टीन is equal to three यानी कि फोर्टी फाइव नंबर के आपके आते हैं। और जो आपका ब खंड आता है उसमें फाइव is equal to eight यानी कि आपके फोर्टी नंबर के ये वाले क्वेश्चन आते हैं। फाइव नंबर का एक होता है और एट क्वेश्चन करने होते हैं। तो बने रहिए हिंदी मिरर के साथ ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो के लिए। सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, बेल आइकन हिट नहीं किया तो कर दीजिए, क्योंकि जब आप हमसे जुड़ेंगे तभी नई वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचेंगे और आपका बैक पेपर अच्छे से हो जाए और आप अगली क्लास में पहुंच जाएं। सभी बच्चे जिनकी बैक है सभी स्टूडेंट्स पास हो जाएं। हमारे बेस्ट विशेज़ के साथ शुरू करते हैं आपके क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन है, परिवर्तनशील अनुपातों के नियम के चित्र सहित विवेचना कीजिए। एक उत्पादक के लिए कौन सी अवस्था सबसे अधिक उपयुक्त होगी और क्यों? तो यहाँ पर आपके तीन क्वेश्चन छिपे हुए हैं, देख लीजिए। एक तो आपको परिवर्तनशील अनुपात क्या है इसके बारे में बताना है, और फिर इसके जो नियम हैं उसको आपको चित्र सहित उसका वर्णन करना है। फिर एक उत्पादक के लिए कौन सी अवस्था सबसे अधिक उपयुक्त होगी, फिर पहले ये बताना है कौन सी होगी और उसका कारण भी बताना है। तो तीन चार क्वेश्चन एक ही में आपको मिल गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ये हैंड रिटन मैंने आपके लिए तैयार किए हुए हैं क्वेश्चंस। तो कुछ नहीं तो आपके पासिंग मार्क्स यानी कि फिफ्टी टू सिक्सटी अबाउ तो आपके बन ही जाएंगे आराम से, अगर आप ये क्वेश्चन बैंक भी तैयार करोगे। अभी एक स्टूडेंट्स की क्वेरी आ रही थी कि मैम इनके आंसर, तो आंसर का तो अभी टाइम नहीं है। आपको जो क्वेश्चंस मिल रहे हैं आप गूगल से उनको तैयार कर सकते हो या फिर इसे नोट्स लेकर आप उसको तैयार कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वितरण के सीमांत उत्पादक सिद्धांत की आलोचना। आपको जो वितरण का सीमांत उत्पादक है उसका जो सिद्धांत है उसकी आलोचना करनी है। आलोचना सभी को पता ही है कि आलोचना में आप गुण और दोष दोनों ही बताते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उत्पादन फलन से आप क्या समझते हैं? कॉब ठीक है, कॉब डगलस उत्पादन फलन का विश्लेषण कीजिए। यहाँ पर ये फला लिखा है, फलन है, ठीक है। तो उत्पादन फलन के बारे में बताना है पहले क्या है क्या नहीं है। उसके बाद कॉब डगलस ने जो उत्पादन फलन का दिया है सिद्धांत, तो उसका विश्लेषण आपको करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांग की लोच को परिभाषित करें। जो मांग की लोच है उसकी परिभाषा बतानी है, पहले अर्थ बताना, फिर परिभाषा बताना, फिर उसके बाद कीमत व आय मांग की लोच के विभिन्न रूपों को चित्रों के माध्यम से विवेचित कीजिए। यानी कि जो मांग की लोच है उसकी कीमत व आय, ठीक है, कीमत व आय यानी कि दोनों का आपको विभिन्न रूप बताने हैं और ये आपको पिक्चर के द्वारा शो करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सम उत्पादक वक्रों की सहायता से उत्पादक के साम्य का बताते हुए कूटक रेखाओं के महत्व को स्पष्ट करें। जो कूट रेखाएँ होती हैं सम उत्पादक वक्रों की सहायता से, पहले तो आपको क्या बताना है, उत्पादक के साम्य बताने हैं, उसके बाद इसकी कूट रेखाएँ क्या होती हैं और उनका क्या महत्व है, इसको आपको एक्सप्लेन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एकाधिकार एकाधिकार प्रतियोगिता सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया और इस सिद्धांत का विश्लेषण कीजिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट बनता है, एकाधिकार प्रतियोगिता, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिकार्डो के लगान सिद्धांत को विस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए। तो जो रिकार्डो का लगान सिद्धांत है उसके बारे में एक्सप्लेन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। आगे है, लगान से आप क्या समझते हैं, लगान के आधुनिक सिद्धांत को समझाइए। तो लगान सभी को मालूम है, एक कॉमन अगर आप इसे आम भाषा में भी लिखेंगे तो ये आप आराम से क्वेश्चंस कर सकते हो। नेक्स्ट है आपका इसमें जो है लगान के आधुनिक सिद्धांत क्या है, पहले लगान क्या था और आज क्या है, उसके बारे में आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्ण प्रतियोगिता और अपूर्ण प्रतियोगिता क्या है, इसको विस्तार से आपको बताना है। और ये क्वेश्चन भी आपका हंड्रेड परसेंट में से नाइन्टी नाइन पूछा जा सकता है, तो इस क्वेश्चन को आप ज़रूर तैयार कीजिए। कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपको तैयार करने ही हैं, ठीक है। वैसे तो मैं जितने क्वेश्चन लेकर आती हूँ सारे ही इम्पोर्टेंट होते हैं, लेकिन फिर भी अगर आप सारे नहीं कर पाते हैं तो एटलीस्ट आप दो से चार तो तैयार कर ही लीजिए। जो दो क्वेश्चन मैंने इम्पोर्टेंट बताए हैं उनको तो कर ही लीजिएगा। हालाँकि वैसे यहाँ से तीन ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, अगर आप दो भी कर कर आते हैं तो आपका फिफ्टीन नंबर का है तो ट्वेंटी फाइव नंबर आपके कहीं नहीं गए हैं। चलिए अगले क्वेश्चन जो आपके बाखंड से हैं। वैसे तो शॉर्ट लॉन्ग अलग अलग हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि यहाँ से आपके शॉर्ट नहीं बन सकते, और जो मैं शॉर्ट अभी बताऊंगी और ऐसा नहीं है कि वहाँ से लॉन्ग नहीं बन सकते। तो कुछ इस तरह के पैटर्न से आप पढ़ा कीजिए कि लॉन्ग आए या शॉर्ट आए, आप आराम से अटैम्प्ट कर पाएँ क्वेश्चंस को। चलिए आगे क्वेश्चन हम देख लेते हैं।
अब ये जो क्वेश्चंस आपको दिखाई दे रहे हैं, ये सारे ब खंड के हैं। अब इसमें पहला क्वेश्चन आपका बन रहा है, मांग के नियम का विस्तृत वर्णन कीजिए। मांग के क्या नियम है उसके बारे में आपको बताना है। इसको आप लॉन्ग में भी कर सकते हो और आपका ये शॉर्ट में भी जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगमन तथा निगमन प्रणाली के अर्थ को बतलाते हुए इसके अंतर को स्पष्ट कीजिए। अब ये क्वेश्चन भी आपका लॉन्ग में भी बन सकता है और शॉर्ट में भी बन सकता है, तो इसको इस तरह से तैयार करना कि आप इसको लॉन्ग में भी अटेम्प्ट कर पाओ। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, लाभ के नव प्रवर्तन सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट है तीनों ही क्वेश्चन जो अभी मैंने आपको बताए हैं, तो इनको आप ज़रूर तैयार कीजिएगा। नेक्स्ट है आपका, वक्रों की सहायता से कुल लागत, औसत लागत तथा सीमांत लागत के पारस्परिक संबंधों को स्पष्ट करें। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। यहाँ पर कुल लागत, औसत लागत, सीमांत लागत अलग-अलग भी आपसे पूछे जा सकते हैं और ये एक साथ भी अगर पूछे गए तो ये आपका लॉन्ग में जाएगा क्वेश्चन और ये भी 99% है कि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में ज़रूर बनेगा। अब यहाँ पर पूर्ण अपूर्ण मैंने अभी आपसे पूछा था कि क्या है और इसको बताइए, विवेचना कीजिए। अब यहाँ क्वेश्चन बन रहा है दूसरा कि जो पूर्ण अपूर्ण प्रतियोगिता है बाजार से किस प्रकार भिन्न है, स्पष्ट कीजिए। तो ये बाजार जो है वहाँ से किस प्रकार से भिन्न है, बाजार से संबंध भी आप पढ़ लीजिएगा क्योंकि बाजार से भी क्वेश्चन हमेशा बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जा रहा है सीमांत उपयोगिता। ठीक है, सीमांत उपयोगिता द्वारा नियम की व्याख्या कीजिए। जो सीमांत उपयोगिता है उसकी जो आपको बताना है, जैसे यहाँ पर पूछा गया है सीमांत लागत, ठीक है, अब यहाँ पर पूछा जा रहा है सीमांत उपयोगिता द्वारा नियम की व्याख्या आपको करनी है। नेक्स्ट है आपका चयन की समस्या ही मूल आर्थिक समस्या है, विवेचना कीजिए। अच्छा क्वेश्चन है, तैयार कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है श्रम की मांग क्या है, प्रत्येक के बारे में विस्तार पूर्वक बताइए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, श्रम की मांग जरूर पढ़ लीजिएगा। यहाँ से क्वेश्चन 99 जरूर बनेगा। कुछ भी टॉपिक हो, कैसे भी क्वेश्चन पूछा जाए, आप बस इतना ही पढ़ लेंगे और इसके महत्व सभी कुछ पढ़ लीजिएगा। क्वेश्चन में से आपका मैंने बनाया 99, ये भी आपका बन सकता है। नेक्स्ट आपका जा रहा है आधुनिक लगान सिद्धांत को स्पष्ट कीजिए। ये पहले भी पूछ लिया गया और अब भी पूछ लिया गया, तो इसको ज़रूर तैयार कीजिएगा। नेक्स्ट है मांग की लोच। कई बार ऐसा भी होता है कि आपके जो लॉन्ग क्वेश्चन हैं वहीं से आपके शॉर्ट भी निकल आते हैं। जो पेपर का पैटर्न होता है, कई बार इधर लॉन्ग में भी आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, फिर वहीं से आपका शॉर्ट में भी पूछ लिया जाता है। आपने लास्ट टाइम जब टू ट्वेंटी ट्वेंटी वन में आपने पेपर दिए थे सितंबर में, तो आपने देखा होगा कि क्वेश्चन इसी तरह के आ रहे थे। तो उससे क्या होता है, बच्चे सोचते हैं कि इधर हमने अटैम्प्ट कर दिया तो हम इधर भी अटैम्प्ट कर देते हैं, तो उसमें आसानी भी रहती है और आपको अच्छे नंबर भी मिल जाते हैं और ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ती है।
चलिए आगे चलते हैं। व्यष्टि और समष्टि को समझाइए, ये भी 99 आपका बन सकता है। फिर आगे है उपभोक्ता क्या अर्थ है, तो छोटे छोटे क्वेश्चन हैं, इनको ज़रूर तैयार कर लीजिए, ठीक है। और मांग की लोच से आप क्या समझते हैं, ये तीनों ही क्वेश्चन 99 में आप मानकर चलिए, ज़रूर यहाँ से क्वेश्चन बनेगा। तो बने रहिए हिंदी मिरर के साथ ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो के लिए। ये आपकी फर्स्ट पेपर की वीडियो थी फर्स्ट डे के लिए, और सेकंड वीडियो आपको शाम तक मिल जाएगी। तब तक क्या करना है, आपको शेयर करना है और लाइक तो बनता है, लास्ट आ चुका है, कर दीजिए अब देखते देखते, और शेयर कर दीजिए सभी स्टूडेंट जितने भी बीए फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए। और कमेंट बॉक्स में जैसे क्वेरीज आपकी आ रही हैं भेजते रहिए, ज़रूर पूरी की जाएगी। जैसे जैसे आपके कमेंट आते जाते हैं वैसे वैसे हम वीडियो आपके लिए तैयार करते जाते हैं। तो सब्सक्राइब तो करना मत भूलें, बने रहिए हिंदी मिरर के साथ, अपना प्यार और साथ ऐसे ही बना के रखिए।